हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले इस वीडियो में Auditing se related important MCQ, जिसको कहा जाता है Ankeshan. दोस्तों ये Bcom का एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ आपको हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस बताने वाले हैं, ताकि आप जिस भी मीडियम से हो, चाहे हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम, आप क्वेश्चन को आसानी से कर सकें। तो पहला क्वेश्चन है, चालू Ankeshan से अंकेक्षक का प्रभाव कर्मचारियों के बीच। The impact of the auditor from the ongoing audit among the employees. घटता है, डिक्रीजिंग, बढ़ता है, इंक्रीजिंग, स्थिर रहता है, फिक्सिंग, कोई प्रभाव नहीं पड़ता। क्वेश्चन नंबर वन में बात हो रही है चालू Ankeshan से अंकेक्षक का प्रभाव कर्मचारियों के बीच। यहां पर सही आंसर है ऑप्शन बी, इंक्रीजिंग, बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर टू, प्रबंध Ankeshan के अंतर्गत जांच होती है। Under management audit there is an investigation of. अंकेक्षक के कार्य की, उच्च अधिकारियों के कार्य की, कर्मचारियों के कार्य की, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टू में बात हो रही है प्रबंध Ankeshan के अंतर्गत किसकी जांच होती है। तो यहां पर सही आंसर है ऑप्शन बी, उच्च अधिकारियों के कार्य की। क्वेश्चन नंबर थ्री, अंतरिम Ankeshan कब कराया जाता है? When is an interim audit conducted? सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे कमेंट करके, जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं। वर्ष के प्रारंभ में, वर्ष के मध्य में, वर्ष के अंत में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इंतरिम Audit कब कराया जाता है? तो यहां पर सही आंसर है ऑप्शन बी, वर्ष के मध्य में। ठीक है, वर्ष के मध्य में कराया जाता है अंतरिम Ankeshan. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फोर, आंतरिक Ankeshan के द्वारा किया जाता है। Internal audit is done by वरिष्ठ, योग्य एवं ईमानदार कर्मचारी के द्वारा, प्रबंधकों के द्वारा, ईमानदार व योग्य कर्मचारियों या पेशेवर अंकेक्षक के द्वारा, या इनमें से सभी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको ये पता होना चाहिए आंतरिक Ankeshan किसके द्वारा किया जाता है। इंटरनल Audit जो होता है वो कौन करता है? तो यहां पर सही आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, ईमानदार व योग्य कर्मचारियों या पेशेवर अंकेक्षक के द्वारा किया जाता है आंतरिक Ankeshan. Question number five, friends video के सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, ये सभी ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
निम्नलिखित में से कौन अभौतिक संपत्ति है? Which of the following is a non material asset? प्रारंभिक व्यय, पेटेंट, पूर्वदत्त, ठीक है, पूर्वदत्त व्यय हो जाएगा यहां पर, नन ऑफ द अबव. निम्नलिखित में से कौन अभौतिक संपत्ति है? नॉन मटेरियल एसेट। तो यहां पर आपको सही आंसर बताना चाहेंगे ऑप्शन बी। क्या होता है फ्रेंड्स? पेटेंट। ठीक है, पेटेंट नॉन मटेरियल एसेट है। अगला क्वेश्चन है सिक्स, जब कोई व्यवहार आंशिक या पूर्ण रूप से गलत लिख दिया जाए तो ऐसी अशुद्धि कौन सी अशुद्धि कहलाती है? दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और आपको पता होना चाहिए इसका answer. When a behaviour is written partially or wholly wrong then such an error is called. ठीक है, अगर कोई व्यवहार या आंशिक या पूर्ण रूप से अगर कोई एंट्री गलत लिख दी जाती है तो वो कौन सी अशुद्धि होगी? ठीक है, लिपिकीय, लेखा एवं हिसाब की अशुद्धि, सैद्धांतिक अशुद्धि, भूल चूक की अशुद्धि। सभी लोग कमेंट करके बताएंगे इसका भी आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। जब कोई एंट्री गलत कर दी जाती है, अशुद्ध कर दी जाती है, तो कौन सी अशुद्धि कहलाती है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है बी, लेखा एवं हिसाब की अशुद्धि। क्वेश्चन नंबर सेवन, जब लेखा पुस्तकों में त्रुटि इस प्रकार की हो जो पहली त्रुटि के प्रभाव को समाप्त करती है तो ऐसी अशुद्धि क्या कहलाती है? When the error in the books of account is such that is eliminates the effect of the first error, what is such an error called? भूल चूक की अशुद्धि, लेखा एवं हिसाब संबंधी अशुद्धि, लिपिकीय अशुद्धि, क्षतिपूरक अशुद्धि। फिर से एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं ताकि क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाए। यहां क्या पूछा जा रहा है? जब लेखा पुस्तकों में त्रुटि इस प्रकार की हो जो पहली त्रुटि के प्रभाव को कम करती है तो ऐसी अशुद्धि क्या कहलाती है? तो यहां पर फ्रेंड्स सही आंसर है ऑप्शन डी, क्षतिपूरक अशुद्धि। अगला क्वेश्चन है एट। फ्रेंड्स आपको हम इससे पहले भी Audit से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस प्रोवाइड कर दिए हैं, जिसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है। प्लेलिस्ट में जाकर के पहले की वीडियोस भी देख सकते हैं। आपको हम अपने चैनल पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं। अगर आपका कोई सजेशन है या हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। सभी के कमेंट का रिप्लाई किया जाता है। और अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे हमारी कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो क्वेश्चन नंबर एट है, प्रत्येक प्रमाणक पर हस्ताक्षर होने चाहिए। Every certifier must be sign by उत्तरदायी अधिकारी के, अंकेक्षक के, प्रबंधक के, लेखपाल के। प्रत्येक प्रमाणक पर हस्ताक्षर किसके होने चाहिए? तो यहां पर सही आंसर है ऑप्शन ए, उत्तरदायी अधिकारी के। ठीक है, जो उस प्रमाण पत्र का उत्तरदायी अधिकारी है उसके हस्ताक्षर होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन, क्रेता द्वारा लौटाए गए माल को किस खाते में लिखना चाहिए? In what account should the goods return by the buyer be written off? Stock खाते में, बिक्री वापसी खाते में, ए और बी दोनों खाते में, इनमें से कोई नहीं। उम्मीद करते हैं आपको इसका आंसर पता होगा। सभी लोग कमेंट करके बताएं। जितने भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग कमेंट करेंगे तो आपका रिवीजन भी होगा, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। क्रेता द्वारा लौटाए गए माल को किस खाते में लिखना चाहिए? तो फ्रेंड्स लिखना चाहिए स्टॉक खाते में भी और बिक्री वापसी बही में भी। तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों खाते में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है टेन, Auditing अनिवार्य है। Auditing is compulsory for small scale business के लिए, ज्वाइंट स्टॉक कंपनी के लिए, पार्टनरशिप फर्म के लिए, प्रोप्राइटरी कंसर्न के लिए। यहां आप लोग को बताना बताना है Auditing किसके लिए अनिवार्य है इसमें से। तो चलिए आपको सही आंसर बता देते हैं, option B, joint stock company के लिए Auditing इज कंपलसरी. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, शाखा अंकेक्षक की नियुक्ति करता है। The branch auditor appoints. तो फ्रेंड्स यहां पर पूछा जा रहा है ब्रांच ऑडिटर की नियुक्ति कौन करता है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं तो पता चल जाएगा। साधारण सभा में अंशधारियों द्वारा, संचालक मंडल द्वारा बोर्ड मीटिंग में, वार्षिक साधारण सभा में अंशधारियों द्वारा, इनमें से कोई भी नहीं। शाखा अंकेक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो यहां पर सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी, संचालक मंडल द्वारा बोर्ड मीटिंग में, ठीक है, वहां पर ब्रांच ऑडिटर की नियुक्ति होती है। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और आपको पता होने चाहिए। कौन सा Ankeshan पूरे वर्ष चलता है? Which audit is conducted throughout the year? चालू Ankeshan, आंतरिक Ankeshan, पूर्ण Ankeshan, वार्षिक Ankeshan. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पूछा जा रहा है, इनमें से कौन सा Ankeshan Audit पूरे वर्ष, पूरे साल चलता है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए, चालू Ankeshan. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संपत्तियों के मूल्य परिवर्तन होने पर जो हानि होती है उसे क्या कहते हैं? What is the loss that occurs when the value of asset changes? अप्रचलन, उच्चावचन, ह्रास, इनमें से कोई नहीं। What is the loss that occurs when the values of assets changes? Right answer option B. क्या कहते हैं फ्रेंड्स? उच्चावचन। और अगला क्वेश्चन 14, क्रय वापसी का प्रमाणन किया जाना चाहिए। Purchase return must be certified by credit note से, रोकड़ बही से, माल आवक बही से, क्रय नोट से। क्रय वापसी का प्रमाणन किया जाना चाहिए। यहां पर सही आंसर है ऑप्शन ए, क्रेडिट नोट के द्वारा। क्या किया जाना चाहिए? क्रय वापसी का प्रमाणन किया जाना चाहिए क्रेडिट नोट के द्वारा। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया Audit se related very very important questions. ये सभी क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए अगर आप Bcom के स्टूडेंट हैं, क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे हमारी कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो पसंद आई हो, क्वेश्चंस अच्छे लगे हुए वीडियो के, तो लाइक कर दीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करिए। जितना आप लोग का सपोर्ट बना रहेगा उतना बेहतरीन से बेहतरीन क्वेश्चन लेकर के आया करेंगे आप लोग के लिए। आपका कोई सजेशन है, आप किसी और टॉपिक पर वीडियोस बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि हम किस टॉपिक पर वीडियो लेकर के आए जिससे आपको लाभ हो। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।